मुझे अच्छे से याद है 2017 में जब टाइगर जिन्दा है आई थी इस फिल्म का मैंने लबा कर सपोर्ड किया था मुझे गाना बहुत जादा पसंद नहीं आया था स्वैक से स्वागत मुझे ओके लगाता हूं मैं थीन स्टार दे था और मुझे याद है लोगोंने बहुत सब्सक्राइब की में सब चीज़ों के लेकिन मुझे गाना जो अच्छा नहीं लगाता उसके लिए मेरी काफी बोलाई और खिलने उड़ाए गई थी और ऐसा लगा है कि मानो कली की बात है वो और स्वैक से स्वागत मेरे एक्सपेटिशन से कई ज्यादा बहतर चला और आ तो रिकॉर्स के हिसाब से माननी जाए या किसी भी हिसाब से माना जाए इस वैक स्वागत बेस्ट सौंग अब सलमान खान और अब सलमान खान ने पहले तो रशिया और तर्की का शेडूल आज कंप्रीड कर लिया है जियां दोस्तों और आपको बताते हुए मुझे फक्र ह हो रहा है कि स्वैक से स्वागत जैसा एक गाना शूट किया गया है और कट्रीना कैफ भी है आपको पता ही है इस गाने में और तर्की के बाद अब ऑस्ट्रीया का रुख करेंगे सलमान खान और उसके बाद दो चीज़े होंगी या तो इंडिया आ जाएंगे बागी पोश करेंगे दो चीज़ हो सकता है जाएंगे आश्टिया के बाद अफ्रीक यूरोप या फिर ऑस्टिया के बाद सीदह इंडिया जाएंगे दो चीज़ हो सकता है जैसे भी होगा मैं आपको बता हुए कि अच्छ का शेडियूल वरेप अप हो चुका है यह खबर मिली है लेक् का लुक है वह 2017 का है और जो 2017 का है लगेगा यानि कि सल्मान खान अब जवान होते जा रहे है हर दिन हर साल बिलकुल लगता है उन्होंने भी अनिल कपूल सर से जगास एक्टर से कुछना को श्ट्रेइनिंग ली है जवान होने की यह शेकर शुब मन से कुछ ट्रेइनिंग लिए और यहां पर सल्मान खान लिट्रल इवन थे मोस्ट हैं से मैक्टर है या क्या दिख रहा है बंदा और कुछ फैंस की तरश्वीर साजह की गई है जाकर सल्मान खान बहुत ही जादा बढ़ी अलगर है तो कुल मिला कि दोस्तों में बहुत जादा बारिश हो रही है मै अब हमें करना चाहूंगा और आपको अवाश सुना चाहूंगा अभी चुना न अपने यह बारिश हो दोस्तों आई होप आपको वीडियो आच्छ लगा हो वीडियो आच्छ लगाने को सब्सक्राइब करना ना भोलेगा पोई मैंसान गाय काय काय नाचे तो मैं रेडि स्वैक सी कहनेंगे सब्कासवाद, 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 शरी बादेवन, वियोग, बबाद